नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके खास चैनल रेडिट में। आज मैं लेकर आपके सामने शिक्षा के दार्शनिक आधार philosophical foundations of education by doctor Girish Pachauri. जी हाँ दोस्तों, अगर आप एजुकेशन फील्ड से हैं, शिक्षा शास्त्र फील्ड से हैं, आप यूजीसी नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं या आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं या आप अपने सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और फिलोसफी सब्जेक्ट की आपको बुक चाहिए तो ये बुक काफ़ी कारगर साबित होती है, ऐसा दावा किया गया है। आज हम इसी का रिव्यू करेंगे, क्या खास है इस बुक में और कितना दम है इस बुक में। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस टैग की। तो प्राइस टैग की अगर हम बात करें तो लगभग ढाई सौ रुपये इसका एमआरपी है और आपको ये 180 से 220 के बीच ये आपको देखने को मिलती है। अब बात कर लेते हैं इसमें नंबर ऑफ पेजेस की, और नंबर ऑफ पेजेस की अगर हम बात करें तो इसमें कुल आपको चार सौ अट्ठानवे, four hundred ninety eight number of pages आपको इसमें देखने को मिलते हैं। अब इसके अंदर के पैटर्न की थोड़ी सी बात कर ले, क्या क्या <clears throat> पैटर्न आपको इसमें देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ से ये चैप्टर शुरू, जो कंटेंट है वो यहाँ से शुरू होता है। आर लाल बुक डिपो की ये बुक है। आगे चले तो ढाई सौ रुपये इसका एमआरपी है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले विषय सूची की। विषय सूची में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है <clears throat> और कौन-कौन से टॉपिक्स इसमें अंदर कवर किए गए हैं। शिक्षा के दार्शनिक आधार विषय सूची, जो प्रथम खंड है शिक्षा दर्शन, उसमें आपको दर्शन का स्वरूप, शिक्षा का स्वरूप, दर्शन और शिक्षा का संबंध। द्वितीय खंड शिक्षा दर्शन के प्रमुख संप्रदाय में आपको शिक्षा में आदर्शवाद, शिक्षा में प्रकृतिवाद, शिक्षा में प्रयोजनवाद, शिक्षा में यथार्थवाद, शिक्षा में मानववाद, प्रजातांत्रिक विचारधारा और शिक्षा। इसका तृतीय खंड भारतीय दर्शन और शिक्षा में आपको भारतीय दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा दर्शन, वेदांत दर्शन, चार्वाक दर्शन, बौद्ध दर्शन, जैन दर्शन। आगे चले तो आगे चतुर्थ खंड दार्शनिक दृष्टिकोण से शैक्षिक समस्याओं में आपको दर्शन और शिक्षा के उद्देश्य, दर्शन और पाठ्यक्रम, दर्शन और शिक्षण विधि, स्वतंत्रता और अनुशासन, धर्म और शिक्षा, संस्कृति और शिक्षा, मानव मूल्य, भारतीय संविधान के मौलिक आदर्श और शिक्षा। पंचम और अंतिम खंड में आपको भारतीय दार्शनिकों का शिक्षा दर्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर स्वामी विवेकानंद का शिक्षा दर्शन, गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर का शिक्षा दर्शन, महात्मा गांधी का शिक्षा दर्शन, श्री अरविंद का शिक्षा दर्शन और जे कृष्णमूर्ति का शिक्षा दर्शन आपको देखने को मिलेगा।
तो ये थी विषय सूची। विषय सूची में आपको बताया क्या क्या आपको देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं जो चैप्टर है उसका पैटर्न किस प्रकार का है, क्या क्या उसमें मटेरियल देखने को आपको मिलता है। सबसे पहले जैसे पहला चैप्टर आपका दर्शन का स्वरूप, नेचर ऑफ फिलोसफी, दर्शन का अर्थ, मीनिंग ऑफ फिलोसफी। तो पहली जो चीज़ जिसमें अच्छी लगती है वो है, आप जब थ्योरी पढ़ रहे होते हैं तो उसके अंदर जो कुछ टर्म्स है हिंदी टर्म में है उसे इंग्लिश में भी बताया गया है। तो अनुराग, लव, ठीक है ना, ज्ञान के प्रति प्रेम, लव ऑफ विजडम, इस टाइप से आपको जो डिफिकल्ट टर्म्स होगी जिसका इंग्लिश में भी पता होना बहुत ज़रूरी है, उनको इंग्लिश में दिया गया है। इसके साथ ही साथ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका रियलिटी में, जैसे यहाँ पे वन लिखा गया है, ये एक स्टेटमेंट है पूरा का पूरा, और यहाँ पे वन लिखा गया है छोटा सा, इसका मतलब है इसको आप नीचे देखेंगे और ये प्लेटो ने ये स्टेटमेंट दिया है पूरा इंग्लिश में, एक्चुअल स्टेटमेंट क्या था वो यहाँ पर दिया गया है। ये हिंदी रूपांतरण है, लेकिन इंग्लिश में एक्चुअल में दिया क्या था, इंग्लिश में दिया गया था ये, उसका उसको बताया गया है यहाँ पे। <clears throat> आगे चलेंगे, आगे देखो पैराग्राफ दर चीजें समझाई गई है, थ्योरी थोड़ी अधिक मात्रा में थ्योरी दी गई है, परिभाषाएं भी दी गई है इसके अंदर। जो नीचे है वो इंग्लिश स्टेटमेंट नीचे जो के त्यों दे दिए गए हैं, जो हिंदी में है उसको इंग्लिश में दे दिया गया है, क्योंकि एक्चुअल में भी चीज़ें इंग्लिश में ही लिखी गई है शुरुआती दौर में। हेडिंग वाइज चीज़ों को समझाया गया है, इंग्लिश में भी वो चीज़ें बताई गई, इंग्लिश में उसको क्या बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, सत्ता संबंधित तत्वज्ञान, इतना बड़ा जो ये वर्ड है, ये ओनोटोलॉजी, एक छोटे से वर्ड से आप इसको जान सकते हैं। यहाँ पर फ्लो चार्ट दिया गया है, दर्शन के प्रकार बताए गए हैं, दर्शन की उत्पत्ति बताई गई है। आगे चले इसी प्रकार आप तो चीज़ों को जो फंट है थोड़े बड़े दिए गए हैं, अच्छा आपको समझ में आने वाले हैं। लैंग्वेज भी ठीक ठाक है, ज़्यादा इजी भी नहीं है, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है, एवरेज है, तो बिलो टू एवरेज स्टूडेंट भी इसको अच्छे समझ सकते हैं। जैसे आपका चैप्टर फिनिश होता है तो लास्ट में आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। इन प्रश्न से आप अपना मूल्यांकन स्वयं कर सकते हैं कि कितना प्रतिशत जो चीज़ें हैं आपको समझ में आई, आपने समझी। ये था पहले चैप्टर का पैटर्न। इसी प्रकार दूसरे चैप्टर को भी इस प्रकार संजोया गया है। शिक्षा का स्वरूप, नेचर ऑफ एजुकेशन क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है एजुकेशन का, अर्थ क्या है एजुकेशन का, शिक्षा का व्यापक अर्थ क्या है, वास्तविक अर्थ क्या है, शिक्षा की परिभाषाएं क्या है, जो स्टेटमेंट एक्चुअल में दिए गए हैं जो फिलोसोफर के द्वारा वो नीचे यहाँ पर दिए गए हैं। शिक्षा और विद्यालयीकरण में अंतर क्या है, शिक्षा के क्या क्या अंक है वो यहाँ पर बताया गया है, शिक्षा के आधार क्या है, शिक्षा के स्रोत क्या है। तो शिक्षा से रिलेटेड सब कुछ कवर किया गया है। को, कोई भी चैप्टर है उसमें हर हर एंगल से उस टॉपिक को क्लियर किया गया है। और जैसे आपका चैप्टर फिनिश होगा तो लास्ट में आपको प्रश्न मिलेंगे यहाँ पर देखने के लिए आपकी प्रैक्टिस के लिए।
तो यही पैटर्न पूरी बुक में यूज़ किया गया। पहले चैप्टर है, सारे कॉन्सेप्ट इसके अंदर क्लियर किए गए हैं, उसके बाद लास्ट में आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं जो अपने आप में एक अच्छा रास्ता है चीज़ों को क्लियर करने के लिए। जैसे बुक फिनिश होगी, बुक के फिनिश होने के बाद लास्ट में आपको सहायक ग्रंथों की सूची, अंग्रेजी पुस्तक है, अर्थात रेफरेंस बुक दी गई है कि ये जो मटेरियल है कहाँ से संजोया गया है, कौन कौन सी इंग्लिश बुक है जो आप पढ़ सकते हैं और नॉलेज गेन करने के लिए, तो वो यहाँ पर दिया गया है लास्ट में। इसी प्रकार हिंदी की जो जो बुक यहाँ पर ली गई है, जैसे एल के और जिसका कल हमने रिव्यू किया था अपने ही चैनल पे, इन सब चीज़ों से यहाँ पर चीज़ें संजोई गई है। अब बात कर लेते हैं रेटेड पर रेटिंग की, तो इसको मैं रेटेड पर पाँच में से पाँच की रेटिंग दूंगा, क्योंकि कोई कमी नहीं है, लैंग्वेज अच्छी है, बहुत अच्छी बुक है। और आप जैसा आप जानते हैं टॉपर्स के द्वारा भी ये रिकमेंडेड की जाती है अगर आप यूजीसी नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप पीजीटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। औसम बुक है, पाँच में से पाँच रिव्यू की, पाँच में पाँच रेटिंग की हकदार ये पुस्तक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि इस प्रकार की बुक रिव्यू का वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहे। Thank you so much for watching this video.